जो कैनवस है संजय लीला भंसाली का वो तो बहुत बड़ा है, वो उसको तो मैच नहीं कर सकता पाकिस्तानी सिनेमा। तो बेचारा ढाई सर्किट का सिनेमा उस वक्त तीन सर्किट का था। पता नहीं ये कौन से लोग हैं जो तवाइफ़ों के पास अपने बच्चों को भेजते थे आ, मतलब तहज़ीब सीखने के लिए। आ, ये ख़बर किसने उड़ाई है? तवाइफ़ों के पास तो बंदा नोट लुटाने जा सकता है, मुजरा <laughs> देखने जा सकता है, डांस देखने जा सकता है, कोई दिल पिशौरी करने जा सकता है।
अभी ये संजय लीला भंसाली ने सीज़न टू अनाउंस कर दिया और उन्होंने सीज़न टू में कहा है कि जिस तरह ये फोर्टीज़ दिखाया था, नाइनटीन फोर्टीज़ का एरा, तहरीक आज़ादी और अंग्रेज़ भगाओ मुहिम जो भी चल रही थी, कहने की जो नए सीज़न आएगा इसमें फिफ्टीज़ दिखाएंगे।
जी,
जो हमने कह दिया वो बिल्कुल ठीक है। बुआ हुसैनी, जाओ रुपया ले आओ।
मैंने उनको इस प्रोजेक्ट में हसन तारिक की जो पाकिस्तानी उमराव जान है उससे मैंने उनको इंस्पायर देखा।
बिल्कुल। Meri Umer ke Naujawano के साथ मैं हूं Suhayb Alavi। आज हमारे साथ मौजूद हैं Tanveer Afridi साहब, singer, musician, music promoter, और कुछ रह गया, लिरिसिस्ट, राइटर तो आप हैं, राइटर रह गया, हाँ,
<laughs> इवेंट मैनेजर भी हूँ, नगमा साज का फाउंडर भी हूँ, ईएमआई पाकिस्तान से भी मुंसलिक हूँ।
पी आर जी हाँ, उनको आप देखते हैं, उनका वो सब कुछ है। अच्छा तनवीर भाई, बहुत दिन से हम कोशिश कर रहे थे और आज हमारी बिलाखिर मुलाकात हुई है। heeramandi के हवाले से बात करेंगे, जो वेब सीरीज़ आई है संजय लीला भंसाली साहब की, और उसमें हमारे यहाँ पाकिस्तान में बिला वजह के सबको दर्द उठा कि सही नहीं दिखाया और ये गलत तरीका है।
हम्म।
आप आपने देखी है, कैसी लगी आपको?
देखिए, सबसे बड़ी जो उसकी आ, मेरे नज़दीक सबसे बड़ी उसकी जो कामयाबी कह लें उसको, वो ये है कि मैंने जब वो लगाई देखने के लिए तो मैं आठ एपिसोड देख के उठा। ठीक है, बीच में दो घंटे में सोया और उसके बाद मैं ज़िम्मेदारी के साथ उठा और मैंने उसको मुकम्मल किया। तो इससे बड़ी बात होती नहीं है। ऐसा आप तभी करते हैं जब कोई चीज़ आपके मेयार पे, आपकी दिलचस्पी के मेयार पे पूरी उतर रही हो।
क्रिटिकली तो अगर आप उसको एनालिसिस करेंगे तो चीज़ें निकल आएंगी, मगर as far as Sanjay Leela Bhansali is concern, Sanjay Leela Bhansali fantasy film का आदमी है, वो कोई पैरेलल सिनेमा का आदमी नहीं है, वो कोई रियलिस्टिक फिल्म बनाने वाला आदमी मेरी नज़र में नहीं है। देवदास भी फैंटेसी थी, ठीक है, रियल देवदास तो दिलीप साहब वाली थी ना, आ, ये वाली देवदास फैंटेसी थी, ठीक है।
बिल्कुल।
लेकिन आ, ये जो heeramandi है, एक अरसे के बाद उन्होंने अपनी देवदास वाली डोमेन में वापस कदम रखा और उन्होंने वैसी ही एक बड़ी चीज़ करने की कोशिश की। अलबत्ता मैंने उनको इस प्रोजेक्ट में हसन तारिक की जो पाकिस्तानी उमराव जान है उससे मैंने उनको इंस्पायर देखा।
बिल्कुल। पाकिस्तानी उमराव जान अदा वो भी थी, और आप अंजुमन सुरैया भोपाली, ये सारी जो उसके अंदर नज़र आया है कुछ कुछ एलिमेंट, रानी का जो भोलपन था वो जो कैरेक्टर था आ, आलम वाला, वो बहुत हद तक वैसा ही था।
उमराव जान अदा आ, जी,
पैदा तो हम कहीं और हुए थे, लेकिन तकदीर के साथ कौन लड़ सकता है।
फासले से इसलिए खड़ी होती है कि वो इस माहौल में घुल मिल के रहना नहीं चाहती।
तुम्हारे लिए ये बड़े अरमानों की रात है और हम समझते हैं कि आज हमारे अंदर औरत खुदकुशी कर लेगी और सिर्फ।
हाँ, मुमासलत बता रहा हूँ ना मैं आपको।
भोली भाली
मुमासलत ये थी कि नैयर सुल्ताना की जो ग्रेस है वो आपको नैयर सुल्ताना का पूरा कैरेक्टर मलका जान में नज़र आएगा, और आप दोनों शख्सियात की मुशाबहत देखें, एक मतलब एक अच्छी बहुत नोबल फैमिली की ख़ातून हैं वो जो नेपाली हैं, जो उनकी manisha koirala साहिबा, उनको आप देखें, और नैयर सुल्ताना साहिबा वो भी हमारी प्रिंसेस थी पाकिस्तानी, संतोष कुमार फैमिली, दर्पण फैमिली जो है, तो वो भी हमारे यहाँ की, जैसे वहाँ कपूर फैमिली है या दूसरी फैमिली, तो हमारी ये संतोष फैमिली भी कोई छोटी फैमिली नहीं है।
manisha koirala, बिल्कुल। नहीं नहीं बिल्कुल नहीं।
नैयर सुल्ताना वाला कैरेक्टर अगर आपने पाकिस्तानी उमराव जान अदा देखी है तो आप देखेंगे तो वही किरदार है बिल्कुल, ठीक है। उसी तरीके से वो लड़कियों को नज़ाकत सिखा रही है, उनकी तरबियत कर रही है कि ये कैसे बेहुदा चली जा रही हो, चाल में नज़ाकत लाओ, तो फिर वो छम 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 करती हुई वो तीनों लड़कियां मुमताज़ और वो सब जाती हैं।
ए लड़की, ये क्या गंवालों की तरह भागी चली जा रही हो? पांच साल तक कथक ने सर मारा, लेकिन तुम्हें चाल रफ्तार का ढंग नहीं आया। सीधी तरह चलो। बुआ, तुम शायकीन और कदरदान हजरात को दावतनामे भिजवा दो और ऐलान कर दो कि इस महीने की चौदहवीं तारीख को राम की बारह दरी में जश्न रक्स व नगमा होगा। और फिर गजब ये कि बेगम साहिबा को पता चल जाए तो मार मार के गरीब की खाल उतार देती है कि हाय हाय हमारे हक पर डाका डाला।
उसके बाद आप एक और मुमासलत देखेंगे कि वहाँ पर रानी को शायरी का शौक़ है और वो बाकायदा शायरा है, ठीक है।
जी हाँ,
और यहाँ पर भी जो उनकी हीरोइन है फिल्म की, सैगल जो है, आ, sharmin segal, वो शायरा है।
sharmin segal.
तो शेर व अदब और तवाइफ़ को जिस तरीके से हसन तारिक ने देखा, उसी तरीके से भंसाली साहब ने देखा। और ये इत्तेफाक नहीं होते इस किस्म के, जब इतना बड़ा प्रोजेक्ट आप कर रहे होते हैं, आ, इतनी बड़ी लागत का, तो फिर आप स्टडी करते हैं, फिर आप रिसर्च करते हैं, फिर उस मौजू पर बनने वाली जो कामयाब चीज़ें होती हैं आप उनको देखते हैं।
हम्म
ऐसा नहीं होता।
उनसे कहो अदा के बुलाए गए थे हम।
तो जो कैनवस है संजय लीला भंसाली का, वो तो बहुत बड़ा है, वो उसको तो मैच नहीं कर सकता पाकिस्तानी सिनेमा। तो बेचारा ढाई सर्किट का सिनेमा उस वक्त तीन सर्किट का था, तो उसको मैच नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, एक चीज़ और मुझे उसमें खली, और वो ये थी कि फिल्म की जो मौसीकी है, जब आदमी अक्ल कुल हो जाता है तो फिल्म की मौसीकी किसी म्यूज़िक डायरेक्टर को करनी चाहिए थी। जैसे इस्माइल दरबार से जब आपने फिल्म करवाई थी देवदास, तो मार डाला आपने किया था और आपने शोहरा आफाक गीत तख्लीक किए थे
हम दिल दे चुके सनम भी होने की थी इस्माइल दरबार।
जी, इस्माइल दरबार की। अब आपको ऐसा लगता है कि जी इस्माइल दरबार कुछ नहीं था, वो तो मैं ही हूँ। तो आपने ये रंगीले वाली हरकत की कि आप म्यूज़िक डायरेक्टर भी खुद ही बन गए और आप सब कुछ खुद हैं बन गए। तो ऐसा नहीं होता है। म्यूज़िक डायरेक्टर, बिल्कुल मैं इन लोगों से डिसएग्री करता हूँ जितने भी डायरेक्टर वायरेक्टर, जैसे अजब गुल साहब भी एक दफ़ा म्यूज़िक डायरेक्टर एसोसिएशन की मेंबरशिप लेने पहुँच गए थे, तो बॉबी वज़ीर उस फिल्म का म्यूज़िक डायरेक्टर था, तो वो बड़ी मुखालिफत हुई और फिर अहमद अशरफ साहब ने अजब गुल लाला को जो है वो मेंबरशिप नहीं दी। तो म्यूज़िक डायरेक्टर एक आलिम होता है मौसीकी का, पढ़ा लिखा तरबियत याफ्ता फ़नकार होता है। वो आप अगर डायरेक्टर हैं, आपकी ज़िंदगी कैमरे के पीछे, आप म्यूज़िक डायरेक्टर नहीं होंगे यार। और ऐसा सब्जेक्ट हीरा मंडी जैसा सब्जेक्ट जिसमें ट्रेडिशनल ठुमरियाँ और इस तरह की चीज़ें और क्लासिकल बेस्ड मौसीकी होगी, आपका काम नहीं है ये।
मुश्किल चीज़ है, मुश्किल।
आपको कोई हर्ज नहीं है किसी को क्रेडिट देने में, थोड़े से पैसे भी दे दें, थोड़ा क्रेडिट दे दें, तो इतना बड़ा बजट है तो यार उसमें उनको भी अकोमोडेट करें, उन थोड़ी इज्जत भी शेयर करें लोगों की, ऐसी कोई बात नहीं, अकेले नहीं करना चाहिए। तो मेरी नज़र में, और आ, मैं ज़्यादा बोल रहा हूँ लेकिन जो जितनी बात मुझसे निकल रही है, आ, एक और पाकिस्तानी बुकरात हैं बहुत बड़े, उन्होंने तो एक अजीब ही बम गिरा दिया। <laughs> मैं उस अक़ले कुल पे कुर्बान जाऊँ, वो कह रहा है कि संजय लीला भंसाली को डॉक्टर उमर आदिल से कंसल्ट करना चाहिए था अब म्यूज़िक बनवाने के लिए, तो एक बहुत ही शाहकार मौसीकी बनती।
एक कौन थे
ये एक वो खब, खब, हर छः महीने आठ महीने बाद चैनलों से निकाला जाता है ये आदमी, और कभी किसी जगह कोई ख़तरनाक और खौफनाक किस्म के शोज़ कर रहा होता है, जिसने उर्दू मिज़ाह को ख़त्म कर दिया नेशनल मीडिया से, और उसकी जगह पंजाबी जुगत वाले जो थिएटर के लोग थे उनको राइज कर दिया।
ओ
अब चार सूबे जो हैं मिज़ाह से महरूम हैं उस आदमी की वजह से। तो बहरहाल वो फ़नकार तो हमारे भाई हैं, उनको अल्लाह रोज़ी दे। लेकिन उन्होंने जो एक नया नई फ़िलासफ़ी दी कि जी संजय लीला भंसाली को अगर वो डॉक्टर उमर आदिल भाई से अगर कंसल्ट कर लेते तो मौसीकी बड़ी कमाल हो जाती।
संजय लीला भंसाली,
संजय लीला भंसाली जो इस्माइल दरबार को मौसीकार नहीं मान रहा, वो उमर आदिल से कंसल्ट कर ले।
हम्म,
उमर आदिल भाई जो हैं वो मौसीकी के मुहक्किक हो सकते हैं, फ़नकारों के बायोग्राफी के मास्टर हो सकते हैं और दौर का अहाता कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों में उनकी गिरफ्त है। मगर यह है कि फ़िल्म का म्यूज़िक कैसे बनेगा ये तो आउट ऑफ क्वेश्चन है ना कि मतलब इतने हाई प्रोफाइल डायरेक्टर जो हैं वो उनके पास जाएं, वो तो भाई एक ऑर्थोपेडिक सर्जन है, अल्लाह उनको ज़िंदगी दे।
ये तो खैर अभी ये संजय लीला भंसाली ने सीज़न टू अनाउंस कर दिया, और उन्होंने सीज़न टू में कहा है कि जिस तरह ये फोर्टीज़ दिखाया था, नाइनटीन फोर्टीज़ का एरा, तहरीक आज़ादी और अंग्रेज़ भगाओ मुहिम जो भी चल रही थी, कह रहे कि जो नए सीज़न आएगा इसमें फिफ्टीज़ दिखाएंगे, और जो फिल्म इंडस्ट्री के अंदर जिस तरह तवायफ़ें जो हैं, पहले वो नवाबों के लिए डांस करती थी, बाद में वो प्रोड्यूसर्स के लिए परफॉर्म करेंगी, तो वो उनका दिखाने का प्लान है।
जी। हम्म हम्म
तो अभी तक जो एक चीज़ समझ नहीं आ रही है कि ये तो फिफ्टीज़ में तो वो पाकिस्तान भी आ जाएगा, तो ये क्या उसको वहाँ ले जाएंगे?
आ, अच्छा, एक बहुत सारा ऐतराज़ उठा कि जी ये संजय लीला भंसाली ने जो लाहौर दिखाया है वो लाहौर है ही नहीं, ठीक है।
ये भी
तो अब नहीं पता कि उस ज़माने का लाहौर कैसा होगा ना मैंने देखा है ना आपने देखा है, लेकिन था नस्तालीक और ज़बान व बयान बड़ा ज़बरदस्त था, सकाफ़त बहुत मुख्तलिफ़ थी जो आज सकाफ़त है।
हम्म
साजे माजे फज्जे गामों का वो नहीं था, हीरा मंडी की एक अलग तहज़ीब थी और वो राजा महाराजाओं के और नवाबीन के आने की जगह थी।
हम्म बिल्कुल।
संजय लीला भंसाली साहब को तवाइफ़ों से इतनी उनसियत क्यों है? ज़रा डॉक्यूमेंट चेक कराएं। ये मतलब क्यों इतनी सिंपैथी है और इस सब्जेक्ट पे इतना काम करने को क्यों दिल करता?
मुझे मुझे लगता है वो आपकी बात उनका डोमिसाइल चेक करना अलग है, लेकिन वो बड़े कैनवस से मुतासर हो जाते हैं। उनकी आपको हर चीज़ में मुग़ल आज़म नज़र आएगी, तो उसमें आपको दिलीप कुमार की वो झलक नज़र आ जाती है, उधर से वो है। और जो नाचने गाने वाले का है उसमें उनको मधुबाला से इंस्पिरेशन है।
वो तो इंस्पायर होने की चीज़ भी थी।
थी भी, बिल्कुल थी, दोनों ही थे।
कोई दिलीप साहब और मधुबाला दुनिया के, मैं कहता हूँ, चंद बड़े हसीन लोगों में उनका शुमार हो सकता है।
सोचे आप।
आ, लेकिन एक नया इंकशाफ उन्होंने किया है भाई भंसाली बाबू ने इस फिल्म के अंदर कमाल कर दिया उन्होंने। उन्होंने तहरीक आज़ादी में भी मतलब तवाइफ़ों की तहरीक को उन्होंने शामिल किया है और इसका कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस नहीं है कहीं पर।
हाँ।
हमने इससे पहले ये बात कभी नहीं सुनी कि तवाइफ़ों ने जंग आज़ादी में कोई हिस्सा लिया या ये हुआ। हमको ये पता चला था कि सर सैयद के पास अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए कुछ चंदा लेकर वो आई थी, तो वो एक अलग बात है जो मैं किसी की भी दिल आज़ारी, किसी भी तबके की दिल आज़ारी मुझे पसंद नहीं है, तो वो उसमें करना चाहती थी, वो मतलब उन्होंने कंट्रीब्यूट किया था और सर सैयद ने वो पैसे ले लिए थे और उनको फिर किसी एक मकसद में यूज़ किया उन्होंने वहाँ अलीगढ़ में। आ, लेकिन इस तरह तहरीक आज़ादी में बाकायदा तहरीक और जान और वो मतलब मिलिटेंसी भी उन्होंने की आ, हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए। पता नहीं, मेरे मैं यकीन से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान को किसी तवाइफ़ ने आज़ाद नहीं कराया, <laughs> हिंदुस्तान को हो सकता है कराया हो।
<laughs> नहीं, वो जो एक तरह से ड्राई क्लीन करना था ना कैरेक्टर को, उसके लिए उन्होंने एक यही चीज़ उनको नज़र आई कि जो नवाब के साथ वो टाइम गुजारती हैं, जो भी करती हैं, उसके बाद जो पॉजिटिव चीज़ है उनकी वो ये कि वो मुखबरी और इधर से उधर पैगाम, और ये बेसिक हमने तो ये अमेरिकन हिस्ट्री में पढ़ा है कि जो खातून जॉन एफ जॉन एफ कैनेडी के साथ टाइम गुजारती थी, वो वो ख़बर जो कैनेडी किसी से बात करते हुए बताता था वो आके मॉब को बता देती थी या वो कहीं और जाके पता चलती थी, और ये एक नेक्सस चलता था।
जी, जी, हम्म, जी,
तो ये एक डबल एजेंट वाला जो किरदार है ये हमने कोल्ड वॉर में तो सुना है, शायद हो सकता है उन्होंने इंस्पिरेशन लेके इसको कैरेक्टर को ड्राई क्लीन किया हो।
हम्म, हम्म। बहरहाल वो प्योर फिक्शन है और हम्म, ज़ुबान।
ज़बान ज़बान
ज़ुबान जो है वो तो थी, मतलब ज़ुबान वही ज़ुबान थी जो नवाबीन की होती थी और अलबत्ता उसमें भी लाहौर या पंजाब का टच, उन्होंने कुछ फोक गीतों के ज़रिए जब वो शादी का इवेंट हो रहा था तो वहाँ पर उन्होंने लाहौर को दिखाने की कोशिश की, लेकिन उसमें भी वो मशरिकी पंजाब में चले गए।
हाँ।
मतलब खैर उस वक्त मशरिकी और मगरबी कोई इतना फ़र्क नहीं था, पंजाब पंजाब था। तो ज़ुबान तो ठीक थी। देखिए संजय लीला भंसाली को एज डायरेक्टर मेरी तरफ से तो इसमें कोई कोई चैलेंज हो नहीं सकता।
कोई दो राय नहीं, नहीं।
उसने किसी पर्दे की क्रीज तक पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। उसने लाइटिंग, मतलब उसकी ये पूरी फिल्म जो है वो लाइटिंग के स्टूडेंट देख सकते हैं, कैमरे के स्टूडेंट देख सकते हैं, एक्टिंग के स्टूडेंट देख सकते हैं, कॉस्ट्यूम के स्टूडेंट्स देख सकते हैं।
एक्टिंग के स्टूडेंट्स देख सकते हैं,
तो वो फिल्म मेकअप, मतलब कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जिस पर संजय लीला भंसाली की गिरफ्त ढीली पड़ी हो।
हम्म।
ठीक है ना। आ, हम थोड़े से बाइस्ड हैं म्यूज़िक के मामले में, और हम वो स्पेस किसी आ, हम चाहते हैं कि किसी प्रोफेशनल फ़नकार को मिले। ये हमारा बायस्ड है और हमारी एक अपनी कम्युनिटी के साथ एक यकजहती है।
बिल्कुल।
इसके बावजूद संजय लीला भंसाली ने बहुत बुरा म्यूज़िक नहीं बनाया, ठीक है, एक आध गाना उसमें भी हिट है।
आप
तो संजय लीला भंसाली ने हो सकता है कहीं पे तबला सारंगी और बाजे बाजे भी सीख ही लिया हूँ, जब वो इतने इंस्पायर हैं उस माहौल से।
बत्तीस तीस साल से यही काम कर रहे हैं।
तो जी, तो आ, उनकी मुझे थोड़ी सी जो गिरफ्त है वो राग रागनियों पे कुछ दिखाई दी कि वो थोड़ा सा उनको राग रागनियों का सेंस है, थोड़ा रिदम का भी सेंस मुझे नज़र आया। और इतना बड़ा जो डायरेक्टर होता है ना, जैसे संजय लीला भंसाली हो गए, राज कपूर हो गए और सुभाष घई हो गए, तो ये लोग बड़ी ऑर्केस्ट्रेशन को पर्दे पर महसूस करते हैं। ये जब गाना बनवा रहे होते हैं, हसन तारिक पूरा गाना उनके जहन में कोरियोग्राफ होता था।
हम्म।
ये उस्ताद जी ने मुझे बताया, निसार बज़मी साहब मेरे उस्ताद हैं, आपको बताओ। तो बज़मी साहब बताते हैं कि वो पूरा गाना उनके जहन में कोरियोग्राफ होता था। वो बताते थे कि जी यहाँ से ये तोड़े मतलब गत बजेगी, उसके बाद तहाई आएगी, और मतलब तहाई के साथ जो है वो इधर से हीरोइन दौड़ती हुई आएगी, वो यहाँ से शाहिद आ रहा होगा, वो यहाँ पर आकर इस आपका जो इंटरल्यूड ख़त्म होगा, जब गाने का क्यू आएगा, गिटार का बैंग होगा, यहाँ पे वो उसके कदमों में गिरेगी आके, और फिर वहाँ से वो काटे ना कटेरे रतियाँ की अस्थाई शुरू होगी।
काटे ना कटेरे रतिया।
हम्म
डायरेक्टर फिल्म का बॉस होता है, ठीक है ना, बॉस होता है।
बिल्कुल।
तो वो मैंने अगर वो बात कही है तो अखलाकी तौर पर भंसाली साहब को, मैं बहुत छोटा आदमी, मेरी कोई हैसियत है पता नहीं भंसाली साहब तक ये व्लॉग जाएगा भी कि नहीं, लेकिन मैं फिर भी ये समझता हूँ कि हर शोबे के प्रोफेशनल्स को उनकी स्पेस मिलनी चाहिए और आपको सब कुछ खुद नहीं करना चाहिए।
देखिए राज कपूर साहब का भी, फिरोज़ खान का भी, जब आप फिल्में उनकी देखें तो एंड में लिखा आता है written, produced and directed and edited by Raj Kapoor.
hmm नहीं।
Edit तो नहीं की ना उन्होंने। फिरोज़ खान का भी आता था क्रेडिट ले लेते थे।
हम्म हम्म तो ये क्रेडिट की भूख है। रंगीला साहब बहुत करते थे ये काम, उन्होंने हम्म, हाँ वो
ओ हो हो, सिंगर भी मैं, एक्टर भी मैं, ऑडियंस भी मैं, डायरेक्टर भी मैं, म्यूज़िक डायरेक्टर भी मैं, नूरजहाँ के नूरजहाँ के बराबर पैसे लूँगा।
वे मैं दिल वे मैं दिल तेरे कदमां च रखिया, तो उसका मैं उसको एक दफ़ा उस गाने को मैं स्टडी कर रहा था,
वे मैं दिल तेरे कदमां च रखिया, तू पैर उत्ते पा ते सही, तू पैर।
तो मैंने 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 उस्ताद ताफू खान साहब से पूछा, मैं लाहौर में, मैंने कहा बाबा जी मेरे तो वो डैडी हैं समझो, मैं उनको अपने बाप की तरह प्यार करता हूँ। मैंने कहा कि ये किसी कॉमेडियन की ट्यून कैसे हो सकती है, ये तो बड़ी सीखी पढ़ी हुई ट्यून है।
हम्म
रब दी सो चली तेरे प्यार कीता मैनू वे, ज़रा नी बेदर्दा ख्याल मेरा तैनू वे। ये पिरोए हुए हैं।
हम्म
हो नैना विच चाती ज़रा मार वे, हो कहंदी तैनू कजले दी तार वे, वेख मेरा प्यार वे, तू नज़रा मिला ते सही, तू नज़रा मिला ते सही, दिल तोड़ेगा ते दे देंगे जान वे जाके बखाते। अब ये पूरी कॉम्पोजिशन किसी लर्नेड कंपोज़र की है, जो हारमोनियम एक्सपर्ट हो, जो स्केल के उतार चढ़ाव को, रिदम के ऑर्डर्स में वेरिएशंस को आ, समझता हो।
हम्म हम्म
ये पूरी वो मुखड़े को कैसे देखा उसने, उसको बांटा कैसे, अंतरे को कैसे बांटा, ये कॉमेडियंस का जॉब नहीं है।
नहीं है बिल्कुल।
<laughs> तो ये आ, इस पर मैं आ, उस्ताद ताफू साहब ने जो बात कही मैं आ, उसको बयान नहीं करूँगा, क्योंकि वो फिर एक कंट्रोवर्सी हो जाएगी कि मैंने उनके नाम से मंसूब हो जाएगी। तो ये किसी और की ट्यून थी, ठीक है। तो नाम जो है वो बाबा जी का आ गया। वो भाई वो इतने बड़े आदमी थे रंगीला साहब कि अगर वो ये क्रेडिट ना भी लेते तो उन जैसा कोई था ही नहीं पाकिस्तान में।
कोई नहीं था।
वो तो आ, सही मानों में एक लेजेंड थे और जिस तरह की उन्होंने एक्शन कॉमेडी की, जिस तरह की उन्होंने डायरेक्शन की, जिस तरह की उन्होंने प्रोडक्शन की, ठीक है ना, फिल्में बनाई, यानी पाकिस्तान में रंगीले साहब ने साबित किया कि इस इंडस्ट्री को मेरी ज़रूरत है।
फ़िल्में बनाई,
एज ए हीरो भी हिट होके दिखाया उन्होंने। विंडो पावर थी ना उनकी, टिकट बेचा ना उन्होंने अपनी शक्ल पे, तो आदमी तो वो छोटे नहीं थे, लेकिन अगर ये ना करते तो हमारी नज़र में और भी बड़े होते।
बिल्कुल। बिल्कुल।
<laughs>
क्रेडिट की तो जो दौड़ है वो हमेशा ही हर आदमी जो है वो चाहता है कि सब कुछ वो खुद कर ले। तो संजय लीला भंसाली से सिर्फ एक यही शिकायत है, लेकिन उन्होंने बहुत ज़बरदस्त वेब सीरीज़ बनाई।
बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त
कोई, मैं तो कहता हूँ कि भाई अगर आप कंप्लेन कर रहे हो तो बना के दिखा दो, आपके पास तो हीरा मंडी है ना, आपके पास तो लोग भी मौजूद होंगे, आप बनाओ क्यों नहीं बनाते?
हाँ, नहीं, इतना बड़ा प्रोजेक्ट उसी का हौसला है। <laughs> ये बड़े दिल गुर्दे की बात है, ठीक है ना।
बिल्कुल।
देखें, सबसे बड़ा बब्बर शेर आदमी वो होता है जो नाकामी से नहीं डरता, और इस प्रोजेक्ट में फ्रंट फुट पे खेले हैं भाई, और नाकामी को जहन में रखा ही नहीं उन्होंने, जैसे कि उनको 500% यकीन हो।
बिल्कुल।
यार वेब सीरीज़ पे इतना पैसा, ये पहली दफ़ा हुआ होगा है ना, इतने बड़े बजट की वेब सीरीज़, और उसने बेच के दिखाई। तो भंसाली साहब आपको सलूट है, आप बड़े आदमी हैं और कीप इट अप, आप बनाते रहें ऐसी फिल्में, हम तो देखेंगे आपकी फिल्में, लेकिन म्यूज़िक डायरेक्टर प्रोफेशनल लीजिएगा।
चलें फिर इसको हम ख़त्म करते हैं और वेब सीरीज़ जो इनकी सीज़न टू आ रहा है उसका इंतज़ार करते हैं।